हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel AD smart classes में। काफ़ी दिनों बाद आज हम लोग फिर अपने प्लेटफॉर्म पे, स्पेशली मैं इस प्लेटफॉर्म पर उपस्थित हुआ हूँ हिंदी के बैच को लेके। तो दोस्तों इसमें कुछ अपडेट्स भी हुए हैं। AD SMART CLASSES आप लोगों के लिए गूगल प्ले स्टोर पे इसका ऐप भी अवेलेबल है। और हम लोग basically R O A R O और SSC GD दो के लिए हिंदी का बैच लेके आए हुए हैं। ज़्यादा क्वेरी आप लोगों को करनी है तो आप यूट्यूब से आप देख सकते हो। यूट्यूब के अलावा आप लोग इसको फॉलो कर सकते हो टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक पे, ठीक। तो गूगल प्ले स्टोर पे इसका ऐप है और ये उसका लोगो है, आप लोग उसको डाउनलोड करिए। ऑनलाइन जीडी वालों के लिए अभी फ़िलहाल के लिए ऑनलाइन पूरा कोर्स, मतलब जितने भी इसमें सब्जेक्ट्स आते हैं, जैसा कि मैथ्स है, रीजनिंग है, ठीक, हिंदी इंग्लिश जो भी ऑप्शनल में हिंदी और इंग्लिश आती है, और जीएस, तो ये सबका आपको एक जगह सिस्टमेटिक फॉर्म पे आपको सारे सारी विषय वस्तु आपको मिल जाएगी। ज़्यादा जानकारी लेनी हो आप लोग टेलीग्राम पे, यूट्यूब से आप लोग जानकारी ले सकते हैं। आज हम लोग जो है स्पेशली हिंदी के लिए आए हुए हैं और हिंदी में हम लोगों का आज ये फर्स्ट क्लास है, मतलब इसको स्टार्टिंग की क्लास समझिए या जो भी समझिए। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे कि अपने आरओ और एआरओ को ध्यान में रखते हुए हम लोग ऐसे कवर करवाएँगे जिसमें SSC GD वालों का भी पूरा कवर हो जाए, ठीक। तो क्योंकि हिंदी में हम पढ़ेंगे थोड़ा लो लेवल से लेके हाई लेवल तक, जिसमें हमारा R O A R O, GD, police, even मतलब जो भी एग्जाम्स है जहां पर आपकी हिंदी कंपलसरी है, हिंदी आती है, वो चीज़ें आपकी कवर हो जाएंगी। आज हम लोग आप लोगों के लिए पीपीटी लेके बना के लाए हुए हैं, जिसमें आप लोगों को समझना रहेगा, पढ़ना रहेगा और नोट करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। और चाहो तो नोट भी कर लो, क्योंकि जितना हम लिखेंगे, एक बार कहते हैं पढ़ा हुआ, अगर हमने एक बार पढ़ा, ठीक है ना, अगर हम दस बार पढ़ें और उसी को एक बार लिख लें तो वो क्या होता है, दोनों चीज़ें इक्वल होती हैं। मतलब अगर हम एक बार लिख के पढ़ें वो हमें ज़्यादा जल्दी याद होता है, ठीक। चलते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास में, अपनी क्लास में। ये देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि जो जिस भाषा को हम पढ़ने जा रहे हैं हिंदी, उसका नामकरण कैसे हुआ, कहाँ से उसका नामकरण हुआ, किसने उसको नामकरण किया, ठीक। क्वेश्चन आ जाते हैं, अगर बेसिक पूछता है तो इन चीज़ों से क्वेश्चन वो दे देता है। कैसे, जैसे हमारी भाषा का नाम, अब देखिए यहाँ पर हिंदी जो शब्द है, ईरानियों की देन है। किसकी देन है? ईरानियों की। मतलब बात वही हुई कि जो भाषा तो हमारी है, लेकिन इसमें जो इसके भाषा का जो देन है, इस हिंदी शब्द का, इसमें ईरानियों की देन है। मतलब ईरानियों ने इस शब्द को सबसे पहले ईजाद किया और सबसे पहले इसका, इसको बोला। ठीक? संस्कृत की सा ध्वनि जो है, सकार जो है, फारसी में हा बोली जाती है। जैसे हमने कल बताया था, कल की क्लास में जो लोग, जो बच्चे यहाँ पर उपस्थित थे, क्योंकि वो लोग सा का उच्चारण उच्चारण नहीं कर पाते थे, है ना? जब सा का उच्चारण नहीं कर पाते थे तो क्या बोलते थे? हा बोलते थे। तो जब सा की जगह वो हा बोलते थे तो ये जो हमारा आ, सा है तो ऐसे ही जैसे हमने सैंधो बताया तो वो हैंदो बोलते थे, है ना? सैंधव को हैंदो बोलते थे। तो इस वजह से हुआ क्या कि सिंधु को उन्होंने क्या बोला? हिंदू, है ना? तो सा को जब वो हा ही बोलते थे, इस वजह से यहाँ पर हुआ क्या कि आ, हिंदी शब्द बना। जैसे सप्ताह, अभी भी बहुत बहुत से लोग हफ़्ता बोल देते हैं, है ना? तो ये अपना हिंदी का तो शब्द नहीं है। हफ़्ता बोल देते हैं ना, हफ़्ता बोले एक हफ़्ते लगेंगे, नॉर्मली भी चलता है है ना? तो सप्ताह को हफ़्ता बोलते थे, असुर असुर को अहुर बोल देते थे, सिंधु को हिंदू बोल दिया, ठीक? तो ये सारी चीज़ें क्या हुई, ऐसे इसका निर्माण हुआ, हमारी भाषा का नाम ऐसे बना। ये एक बेसिक स्ट्रक्चर हो गया। अगर इसमें क्वेश्चन कैसे बन सकता है, ये नहीं पूछेगा क्वेश्चन में कि भैया वो कौन सा शब्द बोल पाते थे, कौन सा नहीं बोल पाते थे। इतना पूछ सकता है कि हिंदी जो शब्द है वो किसकी देन है। तो आपका आंसर क्या होगा? हिंदी जो है वो ईरानियों की देन है, ठीक। आगे देखो चलते हैं हम लोग। सिंधु नदी के पार का संपूर्ण भूभाग हिंद कहा जाने लगा। सिंधु नदी के जो था संपूर्ण भूभाग क्या कहा जाने लगा? हिंद कहा जाने लगा, ठीक। अब देखो ये भैया जो संपूर्ण भूभाग था बेटा, ये क्या कहा जाने लगा? हिंद कहा जाने लगा। क्यों? क्योंकि जैसे हमने कल आपको स्ट्रक्चर बताया था, इंडिया का मैप बताया था ना, तो इधर का ऐसे मान लो इंडिया है, तो इधर का जितना भूभाग था वो सब क्या कहा जाने लगा? हाँ, तो ये हमारा जो है सिंधु था, तो वही जो है सिंधु प्रांत को अब वो हिंदू प्रांत बोलने लगे। तो ऐसे ही जितना भी ये प्रांत था हिंद प्रांत कहा जाने लगा, और हिंद प्रांत द्वारा बोले जाने वाली भाषा को क्या कहने लगे? हिंदी कहने लगे, ठीक। मतलब प्रांत हिंद कहलाया और उस प्रांत में बोले जाने वाली भाषा, उसमें क्या किया, अब हिंद शब्द बोला जाने लगा, उसमें भैया ईक प्रत्यय लगा दिया गया, तो ये क्या बन गया? हिंदी बन गया। धीरे धीरे परिवर्तन, इसका लोप हो गया, बचा क्या हमारे पास? हिंदी बची, ठीक। कल का थोड़ा रिवाइज कराए दे रहे हैं, आज पीपीटी से देखे ले रहे हैं हम लोग। तो ये चीज हो गई हम लोगों के पास, ठीक। आगे चलते हैं, देखो पीपीटी से ये रहेगा कि आप लोगों को आराम रहेगी, है ना, नोट नहीं करना पड़ेगा और समझ लो यहीं पे यहीं पे समझ के चलते हैं। देखो, अरबी तथा अरबी तथा फारसी साहित्य में भारत की संस्कृत, पाली, प्राकृत और अपभ्रंश भाषाओं के लिए जबाने हिंदी शब्द का प्रयोग मिलता है। जो अरब के और फारस के साहित्य हैं, ठीक, देखो साहित्य तो हर आ, हर प्रांत का, हर देश का अलग अलग है ना। तो जो अरेबिक हो गए और हमारे जो फारसी लिटरेचर्स हैं, वहाँ पर क्या हुआ, वहाँ पर भारत की जो भी ये संस्कृत, संस्कृत से पाली बनी, मतलब संस्कृत से लेके हमारा अवहट्ट, अपभ्रंश, यहाँ तक कि जितनी भी भाषाएं रहीं, ठीक, देखो परिवर्तन एक दिन में तो नहीं होता है ना, तो धीरे धीरे संस्कृत से पाली, पाली ग्रंथ आए, जैसे बौद्ध ग्रंथ आपने देखे होंगे वो पाली भाषा में है, तो संस्कृत आई, संस्कृत से पाली आई, पाली से प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट, इन सबको क्या उन्होंने बोला, जबाने हिंदी। क्या शब्द बोला इसको, जबाने हिंदी, ठीक। तो मतलब हिंद प्रांत के लोगों की जो जबान, अर्थ तो यही हुआ ना, तो हिंद प्रांत में बोले जाने वाली भाषा, वो सबसे पहले इसको क्या, वहां के साहित्य में क्या मिलता है, जबाने हिंदी, ठीक। इतनी बात क्लियर हुई। मतलब अगर आप अरेबिक और फारसी साहित्य देखोगे तो वहां पर हिंदी वर्ड नहीं लिखा होगा, वहां जबाने हिंदी लिखा होगा। जबाने हिंदी का मतलब हुआ हिंद प्रांत में जहां से सिंधु नदी बहती है उसके उस वाले पार वाले प्रांत में बोले जाने वाली भाषा, वो क्या कहलाई, जबाने हिंदी कहलाई। जबाने हिंदी किसके उसमें मिलता है, तो आप लोग क्या बताओगे, ये अरेबिक और फारसी साहित्य ग्रंथों में मिलता है, ठीक। आगे चलते हैं। देखो अब आपने नाम सुना होगा अमीर खुसरो का, नाम सुना है ये? अच्छा, तो इन्होंने क्या किया, देखो अमीर खुसरो, इनका टाइम पीरियड रहा ये बारह सौ तिरपन से तेरह सौ पच्चीस। अब समझना कि कैसे विकास हुआ। अभी जब वैसे बताया गया तो देखो पंद्रह सौ से पाँच सौ ईसा पूर्व तक ये आपकी संस्कृत रही, संस्कृत में वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत है ना, वैदिक और लौकिक। इसके बाद फिर 500 से बढ़ते हैं एक ईसा पूर्व तक, एक ईस्वी तक, तो यहाँ पर आपके पाली आ गई, फिर आ गए आपके प्राकृत आ गए, ठीक, नेक्स्ट 500, फिर ऐसे करके अपभ्रंश, तो हजार ईस्वी तक ऐसे माना गया। हजार के बाद फिर इसका क्या हुआ, ये और डेवलप हुई, समझ गए। तो हजार ईस्वी के बाद बारह सौ तिरपन और तेरह सौ पच्चीस के मध्य में क्या हुआ कि यहां बताया गया सबसे पहले देखो, जो इसके पहले भी ग्रंथ लिखे गए, लेकिन उनमें भाषा शब्द जो है क्या प्रयोग किया जाता था? इसी को भाखा बोला जाता था। क्या बोला जाता था? भाखा बोला जाता था। जैसे बहुत कबीर दास या उनके और जायसी, इन लोगों की रचनाओं में देखना भाषा नहीं लिखा होगा। क्या वर्ड लिखा रहता था? भाखा, है ना? अभी भी लोग भाखा शब्द प्रयोग कर देते हैं तद्भव उसमें, है ना? तो भाषा शब्द का जो नहीं था, भाखा के स्थान पर इन्होंने क्या प्रयोग किया? हिंदी या हिंदवी शब्द का प्रयोग किया। ठीक? अच्छा, अमीर खुसरो ने जब इसका हिंदी तब बोला इन्होंने या हिंदवी बोला, शब्द का प्रयोग किया, खुसरो के ही समय में हिंदी और हिंदवी शब्द मध्य देश की भाषा के अर्थ में प्रचलित हो गए। मतलब क्या हुआ कि अमीर खुसरो ने इसको एक तरीके से लीड किया, यहाँ के लिए इसको क्या बोला? हिंदी या हिंदवी। किसको? वही जो जबाने हिंदी थी, जबाने हिंदी को इन्होंने क्या बोला? हिंदी या हिंदवी बोला। ठीक, देखो अमीर खुसरो ने गयासुद्दीन तुगलक के बेटे को, अच्छा गयासुद्दीन तुगलक नाम तो सुना होगा ना हिस्ट्री में, है ना? तो अमीर खुसरो, मुगल एम्पायर चल रहा था उस समय इंडिया में, तो अमीर खुसरो ने क्या किया, ये गयासुद्दीन तुगलक का जो पुत्र था के बेटे को, अब उनका पुत्र कौन था गयासुद्दीन तुगलक का, बताओ अब जी जीएस में तो आना है आपका, मोहम्मद बिन तुगलक। इसी ने तो किया था अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद, और वो कुछ चमड़े वमड़े के सिक्के चलवा दिए थे, क्या ऐसा कुछ था ना सीन? तो मतलब इनका क्या रहा कि इसने इसको पागल राजा भी एक तरीके से बोला जाता था, तब अपने मन का काम करता था, उसके बाद फिर उसमें फेल हो जाता था। तो ऐसे कहने का मतलब क्या था कि अमीर खुसरो ने इनको पढ़ाया, किसको? मोहम्मद बिन तुगलक को। अब इनके बेटे को हिंदी या हिंदवी की क्या दी शिक्षा देने के लिए खालिक बारी नामक फारसी हिंदी कोश की रचना की। अब देखो यहाँ से बेटा ये क्वेश्चन बन सकता है, क्वेश्चन पे अपने ध्यान दो क्या बन सकता है। जैसे मान लो क्वेश्चन अभी एक स्टैंडर्ड लेवल का बन जाए, समझना यहाँ से कंटेंट के आ, मैं इंपॉर्टेंस को समझो। अगर क्वेश्चन आ जाए कि अमीर खुसरो ने, है ना, किस ग्रंथ का निर्माण किया, अमीर खुसरो ने उस ग्रंथ का निर्माण किसके लिए किया, अमीर खुसरो ने उस ग्रंथ का निर्माण किसको पढ़ाने के लिए किया, है ना, क्वेश्चन बन सकते हैं कि नहीं बन सकते? भाई एग्जामिनर को तो आपको फंसाना है, भाई आप ना कर पाओ यही उसका एम है, भाई पता चला सभी कर लेंगे बच्चे, तो इसलिए उनका यही तो है कि क्वेश्चन कहाँ से बनाए जाएं। तो क्वेश्चन ऐसा पढ़ो कि क्वेश्चन आप लोग बना सको कि कहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। क्वेश्चन बनाना सीख गए, क्वेश्चन आने लगे। तो देखो अब यहाँ पर बात समझने वाली है कि इन्होंने क्या उसका यूज किया, फारसी और हिंदी शब्दकोश का निर्माण किया। देखो।
फारसी हिंदी कोश। कोश का मतलब समझ गए ना बेटा? शब्दकोश यहाँ समझ लो। और शब्दकोश का मतलब अगर आप वैसे देखो, डिक्शनरी होता है ना, जैसे हिंदी अंग्रेजी डिक्शनरी हम लोग पढ़ते हैं, Hindi to English, English to Hindi, ऐसे ये क्या था कि फारसी शब्दों का हिंदी दी गई थी और हिंदी शब्दों की क्या दे दी गई थी? फारसी। क्योंकि देखो गयासुद्दीन तुगलक ये सब मुगल थे, ए, मतलब आपके, अब उसमें क्या हुआ कि ये तुम्हारे जो थे, तो अब भैया इनको तो फारसी आती थी ना, तो फारसी से इनको हिंदी सीखना था, तो इस वजह से इनको क्या दिया गया, अमीर खुसरो ने एक शब्दकोश का निर्माण किया जिसका नाम क्या था? फारसी हिंदी शब्दकोश। इतनी बात समझ में आई? अच्छा, इस ग्रंथ में भाषा के अर्थ में जो भाषा है उसके अर्थ में किसका प्रयोग? हिंदवी शब्द। ठीक, तो भाषा के अर्थ में मतलब जैसे हम कहते हैं ना कि ये भाषा, तो भाषा शब्द के लिए इन्होंने हिंदवी का शब्द का प्रयोग किया और हिंदी शब्द का भी प्रयोग आया। मतलब हिंदी यहां बोलना स्टार्ट इनके टाइम से हुआ, फिर समझ रहे हो, इसके पहले संस्कृत पाली प्राकृत ही थे। देखो, भाषा के लिए हिंदी शब्द का प्राचीनतम प्रयोग सरफुद्दीन के जफरनामा में मिलता है। तो देखो, अब अगर क्वेश्चन यहां से बन सकता है, इंपॉर्टेंट है बेटा, इनको लिखते जरूर चलो, है ना। तो भाषा के लिए जो हिंदी शब्द का प्राचीनतम प्रयोग कहाँ मिलता है? तो भैया जफरनामा में मिलता है। जफरनामा किसके द्वारा लिखित था? सरफुद्दीन को द्वारा लिखित था, है ना। तो सरफुद्दीन ने जो जफरनामा लिखा उसमें सबसे पहले किसका प्रयोग मिलता है? सबसे प्राचीनतम प्रयोग मिलता है हिंदी का। कुछ चीजें क्लियर हुई? सबसे पहले अमीर, सबसे पहले तो हमारा सिंध प्रांत आया, है ना, उसमें ज़बानें हिंदी, फारसी और जो अरेबिक लिटरेचर थे उसमें बोला गया। इसके बाद हुआ क्या कि अमीर खुसरो, अपने इंडिया की बात कर लेते हैं, अमीर खुसरो ने आपका शब्दकोश का निर्माण किया, फारसी हिंदी शब्दकोश का, ठीक। किसको पढ़ाने के लिए? तो मोहम्मद बिन तुगलक को पढ़ाने के लिए। मोहम्मद बिन तुगलक कौन था? तो गयासुद्दीन का बेटा था। ऐसे करके हिंदवी शब्द तीस बार आया, हिंदी शब्द पांच बार आया। इसके बाद और मॉडरेट किया, 1424 ईस्वी में भाषा के लिए हिंदी शब्द का जो प्राचीनतम प्रयोग मिलता है, क्वेश्चन ऐसे आ जाता है, भाषा शब्द के जो है हिंदी शब्द का प्राचीनतम प्रयोग कहाँ मिलता है? अब क्वेश्चन आ जाएगा सफरुद्दीन के जफरनामा में, तो लगेगा कि यार ये कौन सफरुद्दीन आ गए, कौन जफरनामा आ गया, है ना। जो सस्ता हमने देखा उसी पे टिक लगा देते हैं, लेकिन जो पढ़े होते हैं उसको याद रखो कि सरफुद्दीन का क्या था, जफरनामा। यहां तक किसी को कोई कंफ्यूजन? आगे चलते हैं। कंटेंट बेटा बहुत बढ़िया है, इनको एक बार अपने से देखना, ये आपको अवेलेबल हो जाएगा टेलीग्राम पे, या तो शायद ऐप में भी इसको डलवा देंगे, तो ऐप डाउनलोड कर लेना, जैसा जो कुछ समझना और कर लेना, उसमें हेल्प ही मिलेगी आप लोगों को, क्लासेस सब एक जगह मिल जाएंगी।
अच्छा आगे चले हम लोग। देखो, अब वही बात आ गई कि जो हम बता रहे थे 1500 से 500 तक हमने इसको डिफाइन किया, फिर 500 से एक ईस्वी तक डिफाइन किया, फिर आगे आगे चलती रही, ठीक? तो सबसे पहले हुआ क्या? प्राचीन भारतीय आर्य भाषा जो है तो प्राचीन भारतीय आर्य भाषा का काल 1500 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व तक माना जाता है। अब अच्छा प्राचीन भारतीय आर्य भाषाओं में आएँगी कौन कौन सी? तो देखो, इसका जो हम सीरियल बताते हैं वही आएगा। एक तो पहले, सबसे पहले संस्कृत संस्कृत के बाद बेटा ये बोलते जाओ, एक बार रट जाएगा। संस्कृत, पाली, प्राकृत, सारे लोग बोलो, ठीक? संस्कृत, पाली, प्राकृत और अवहट, ठीक? तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि जो प्राच, प्राचीन भारतीय आर्य भाषा थी तो अब वो आर्य भाषा कौन थी? भाई प्राचीन आर्य भाषा तो संस्कृत ही है ना, कि कोई दूसरा है? प्राचीन आर्य भाषा हमारी संस्कृत ही है, आर्यों द्वारा बोले जाने वाली भाषा आर्य भाषा कहलाई, हिंद देश द्वारा बोली जाने वाली भाषा हिंदी कहलाई। तो प्राचीन जो आर्य भाषा है वो संस्कृत है। इसका बेटा जो टाइम पीरियड है वो 1500 से 500 ईसा पूर्व। तभी तुमने देखा होगा जितने हमारे वैयाकरणिक ग्रंथ जो मुख्य मुख्य हुए, अष्टाध्यायी वगैरह, पाणिनि वगैरह, कात्यायन हुए, है ना, पतंजलि हुए, ये सब इनके बहुत पहले की टाइम पीरियड की बात है। इसके बाद देखो इनका टाइम पीरियड कितना माना जाता है, 1500 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व, ठीक। अब वही हमने आपको बताया था कि ये संस्कृत के हमारे दो रूप हो जाते हैं, एक तो वैदिक और दूसरा बेटा हो जाता है लौकिक। वैदिक में हमने बताया था वेद आदि, वेद बने, ब्राह्मण ग्रंथ बने, आरण्यक, और लौकिक ग्रंथों में आपके और चीजें आ जाती हैं, जैसे लौकिक ग्रंथों में जो हम और ग्रंथ पढ़ते हैं उसके इतर वेद, ब्राह्मण, आरण्यक, इनके इतर जो ग्रंथ पढ़ते हैं संस्कृत में, वो सारे हमारे किसमें आ जाते हैं, लौकिक ग्रंथों में आ जाते हैं, ठीक। तो वही चीज बता दी गई भैया कि संस्कृत भाषा के दो रूप हैं, वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत। समझ गए ना दोनों में डिफरेंस क्या है? जैसे हम कोई मंत्र वगैरह देखते हैं, ऋचाएँ देखते हैं, वो सब हमारे वैदिक संस्कृत में आ जाएँगी, उनका प्रयोग हम आम बोलचाल में नहीं करते, लौकिक जगत में नहीं होता, तो वो हमारे क्या है, लौकिक संस्कृत का वो रूप नहीं है, ठीक। आगे देखो, संस्कृत कालीन बोलचाल की भाषा कालांतर में परिवर्तित होकर, कालांतर मतलब समय उपरांत या कुछ समय बाद, है ना, काल का अंतर, अंतर माने समय और काल माने समय, अंतर माने डिफरेंस और काल माने समय, तो समय का जो डिफरेंस है उसी को कालांतर बोल दिया गया, ठीक। कालांतर में परिवर्तित होकर पाली के रूप में विकसित हुई। तो यही जो संस्कृत है वो किसके रूप में विकसित हुई बेटा? पाली, ठीक। कौन सी भाषा?
पाली नहीं बोलेंगे, पाली। ठीक? जैसे ये देखो क्या लिखा है, तो ये कालिदास लिखा है, ना कि कालिदास। कालिदास बिल्कुल गलत है। अगर आप हिंदी और संस्कृत के छात्र हो तो कालिदास तो बोलो ही नहीं भैया। किसी का नाम अगर बदल दोगे तो यार उसको बुरा नहीं लगेगा, इतने महान काम कर गए संस्कृत जगत में वो, हैं। तो कालिदास ना बोल के कालिदास बोलेंगे, पाली ना बोल के पाली बोलेंगे। ये चीजें इंटरव्यू में या कहीं ऐसी जगह पे जहां पर आप इंटरव्यू वगैरह फेस करोगे वहां बहुत इंपॉर्टेंस रखती हैं। ठीक, तो बेटा पाली भाषा आ गई। अब पाली भाषा में क्या हुआ कि पाली के रूप में विकसित हुई। इसका समय 500 ईसा पूर्व से पहली ईस्वी तक है। देखो अब 500 के आगे बढ़े, 500 ईसा पूर्व से पहली ईस्वी तक, ये बेटा ईसा पूर्व है। ठीक, तो 500 ईसा पूर्व से जैसे हम एक ग्राफ वैसे बना लें, देखो ऐसे ग्राफ बना लेते हैं, और ऐसे ग्राफ आप लोग भी अपने रजिस्टर में बना लेना। ये मान लिया हमने कोई टाइम पीरियड हमारा इसमें चला, ठीक, इसको स्टॉप नहीं करेंगे। ठीक, अब देखो ये आपका 1500 ईसा पूर्व, यहां मान लिया हमने पहली ईस्वी है। ठीक, अब हुआ क्या कि 1500, भाई इधर जितना चलेंगे वो ईसा पूर्व में चलेंगे, है ना, इधर जब जाएंगे वो ईस्वी हो जाएगा। तो 1500 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व तक क्या रही हमारी, यहां पर हमारी आर्य भाषा रही। संस्कृत ना लिख के आर्य भाषा लिख दें, कोई दिक्कत? आर्य भाषा हो गया। ठीक, आर्य भाषा के बाद 500 ईसा पूर्व से लेके फर्स्ट ईस्वी तक आपकी पाली रही। ठीक, पाली भाषा रही। तभी तो बौद्ध ग्रंथ जितने हैं पाली भाषा में है, है ना। कालांतर में पहली ईस्वी तक आते आते पाली की बोलचाल की भाषा विकसित होती हुई प्राकृत के रूप में आई। अब ये जो है ये किसके रूप में आ गई, फिर आगे चल के प्राकृत के रूप में आ गई। ठीक, प्राकृत के रूप में आ गई। तभी तुमने देखा होगा अशोक के जो शिलालेख हैं उनमें ज्यादातर भाषा कैसी है, प्राकृत भाषा है, है ना। तो प्राकृत भाषा में उनका प्रयोग किया गया। आगे अच्छा हम लोग नेक्स्ट उसमें चलते हैं।
तो देखो, वही चीज़ बता दी गई इसमें हिंदी का विकास क्रम। फिर से एक बार इसमें देख लो। हिंदी के विकास क्रम की बात करें तो देख लो, संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट, हिंदी। अब ये हिंदी भी बेटा फिर तीन फॉर्म में आ जाएगी। प्राचीन हिंदी, मध्य हिंदी, आधुनिक हिंदी। जब भारतेंदु हरिश्चंद्र वगैरह का देखोगे तब वो लोग इसमें आते हैं आधुनिक हिंदी का, ठीक? और जो लेटेस्ट हैं जितने भी लेखक, सब आधुनिक हिंदी। प्राचीन हिंदी में आपके जायसी वगैरह ये वगैरह चले जाएँगे, ठीक? जिसमें रासो ग्रंथ की रचना की गई, वो सब इसमें आ जाएँगे। आगे देखो, यहाँ तक समझ में आया कि नहीं आया? देखो, ये जो हमारा अपभ्रंश था, ठीक? तो ये अपभ्रंश एक आपने, हमने बताया था ना कि जो हिंदी आपकी संस्कृत थी, पाली, प्राकृत और अपभ्रंश। तो अपभ्रंश पाँच भागों में विभक्त हुआ। जो अपभ्रंश भाषा थी वो कितने उसमें रही? सौरसेनी, पैसाची, ब्राचड़, महाराष्ट्री, मागधी और अर्धमागधी। अब इनके अंतर्गत कौन कौन सी भाषाएँ आती हैं उसका हम लोग आगे ज़िक्र करेंगे, ठीक? जैसे राजस्थानी हो गई, गढ़वाली हो गई, है ना, मैथिली हो गई, ये सबको अलग अलग उसमें रख दिया गया, इनका एक एक ग्रुप बना दिया गया और उस ग्रुप में वो वाली भाषाएँ रख दी गई। देखो, अपभ्रंश और पुरानी हिंदी के मध्य का समय संक्रांति काल कहा गया, ठीक? जो अपभ्रंश अभी हमने ग्राफ बनाया था ना, तो जो अपभ्रंश था और पुरानी हिंदी का जो समय था, अपभ्रंश के बीच में कौन सा समय आता है? अवहट्ट का। तो अपभ्रंश से लेके पुरानी हिंदी मतलब अवहट्ट वाले टाइम पीरियड को क्या बोला गया? संक्रांति काल कहा गया, ठीक? क्या बोला गया? संक्रांति काल। कोई अगर पूछे, क्वेश्चन आ जाए कि अवहट्ट, अपभ्रंश और पुरानी हिंदी के मध्य के समय को क्या बोला गया? अपभ्रंश और पुरानी हिंदी के मध्य के समय को क्या बोला गया? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? संक्रांति काल बोला गया, ठीक? चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने राजा मुंज को पुरानी हिंदी का प्रथम कवि माना है। अब देखो, क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि राजा मुंज को पुरानी हिंदी का प्रथम कवि किसने माना?
है ना? राजा मुंज को पुरानी हिंदी का प्रथम कवि किसने माना? अच्छा कुछ नए नए क्लू मिल रहे हैं ना, जो नॉर्मल हिंदी पढ़ते हो या जो भी बच्चे पढ़ रहे होंगे, कुछ हमें नई नई चीज़ें मिल रही हैं ना, तो नया सीखने के लिए ही हम लोग आते हैं और ये चीज़ें सीखो, क्योंकि अगर लेवल हम लोगों के पेपर का जैसा बढ़ता जाएगा तो प्रश्नों का स्तर भी वैसे ही बढ़ता जाएगा। हिंदी तो वही है, केवल हिंदी हम थोड़ा फिर हमें और डिटेल में पढ़नी पड़ती है। तो अगर आर ओ आर ओ के लिए इसके सबके लिए पढ़ना है तो फिर हमें थोड़ा डिटेल में जाना पड़ेगा। तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने किसको माना? राजा मुंज को क्या माना? पुरानी हिंदी का प्रथम कवि माना है। ठीक, अब इससे क्वेश्चन कई बन सकते हैं कि चंद्रधर शर्मा ने पुरानी हिंदी का प्रथम कवि किसे माना है? राजा मुंज को माना है। राजा मुंज को प्रथम कवि किसने माना? तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने माना। ठीक, आगे चलते हैं। अपभ्रंश को बेटा ये सही कर लेना, अपभ्रंश को, हाँ देखो, अपभ्रंश को, ठीक यहां पर सही कर लेना, अपभ्रंश को रामचंद्र शुक्ल ने प्राकृताभास क्या बोला? ये इंपॉर्टेंट है। रामचंद्र शुक्ल ने, भाई इन्होंने भी हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा ना, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, चिंतामणि वगैरह इनके सब ग्रंथ हैं, है ना। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसको क्या माना? प्राकृताभास। मतलब देखो कितना बढ़िया इन्होंने बताया, ऐसे समझ लो, एक बार फिर से देख लो, संस्कृत, पाली, और पाली के बाद बेटा क्या आया? जल्दी से सारे लोग बोलो, प्राकृत, और प्राकृत से अपभ्रंश। तो देखो इन्होंने क्या बोला, रामचंद्र शुक्ल ने जो हमारा अपभ्रंश है इसको क्या बोला? प्राकृताभास। क्योंकि प्राकृत का कुछ ना कुछ तो आभास हो रहा होगा ना उस वाली लैंग्वेज में, जब उसी से व्यवस्थित, जैसे हिंदी संस्कृत से बनी, पाली संस्कृत से बनी, तो पाली में कुछ ना कुछ तो संस्कृत का रोल होगा ना। पाली जब देखो उसके बाद प्राकृत देखो, तो ऐसे ही प्राकृत से अपभ्रंश बना, तो अपभ्रंश में भी तो प्राकृत का आभास हो रहा होगा। तो वही उन्होंने सिंपल सा बोल दिया, अपभ्रंश ना बोल के उन्होंने उसको क्या बोल दिया? प्राकृताभास बोल दिया। क्या बोल दिया? प्राकृताभास। प्रश्न ये आ सकता है कि भैया प्राकृताभास, जो अपभ्रंश को प्राकृताभास नाम किसने दिया? बढ़िया क्वेश्चन लग रहा है ना सुनने में। आ भी सकता है कि राम मतलब अपभ्रंश को प्राकृताभास किसने कहा? रामचंद्र शुक्ल ने। ठीक, ये क्योंकि प्राकृत के जस्ट बाद अपभ्रंश आया तो प्राकृत का आभास हो रहा होगा, जरूरी जाहिर सी बात है कि जो चीज जिससे बनेगी तो वो तो आभास होगा, ऐसे बोला। तथा चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने इसी को क्या बोला?
पुरानी हिंदी कहा। इसी को इन्होंने क्या कह दिया? पुरानी हिंदी बोल दिया। अपभ्रंश के बाद अवहट्ट जो हमने बताया था ना, पुरानी हिंदी, मध्यकालीन हिंदी और आधुनिक हिंदी, तो वही इन्होंने अपभ्रंश को पुरानी हिंदी कह दिया। इन्होंने अपभ्रंश को ही बोल दिया, अवहट्ट और उसके आगे नहीं गए, इन्होंने अपभ्रंश को ही क्या बोल दिया? पुरानी हिंदी बोल दिया। तो बेटा दो चीजें आती हैं, अपभ्रंश के दो नामकरण हुए, एक तो अपभ्रंश को रामचंद्र शुक्ल ने प्राकृताभास बोला और अपभ्रंश को चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने क्या बोल दिया? पुरानी हिंदी बोल दिया। ठीक, देखो उत्तमकालीन अवस्था अवहट्ट के नाम से जानी जाती है। अवहट्ट में विद्यापति ने कीर्तिलता और कीर्ति पताका की रचना की। देखो अब अपभ्रंश के बाद अवहट्ट आती है ना, कल हमने बताया था। कुछ लोग मानते हैं कि ये दोनों एक ही समय की हैं, समझना ध्यान से, क्योंकि जो अपभ्रंश के कवि रहे, जो अवहट्ट के कवि रहे, अब उनके में केवल टाइम पीरियड का अंतर रहा, उस वजह से इसको डिसाइड कर दिया गया कि ये अवहट्ट में आ गए। लेकिन किसी ने अवहट्ट को अपभ्रंश नहीं कहा, किसी ने अपभ्रंश को अवहट्ट नहीं कहा, तो डिसाइड नहीं हो पाया। लेकिन इसमें बताया गया कि जो उत्तमकालीन अवस्था है वो अवहट्ट के नाम से जानी जाती है, क्योंकि अपभ्रंश से भी और उत्तमकालीन अवस्था जब आई तो वो अवहट्ट कहलाई। ठीक, अवहट्ट में ये देखो यहां पर अवहट्ट भाषा में विद्यापति ने, ये राइटर हैं, मतलब ये कोई व्यक्ति हैं विद्यापति, इन्होंने कीर्तिलता, ठीक, और कीर्ति पताका। अब देखो यहां से क्वेश्चन कैसे बन सकता है कि कीर्तिलता और कीर्ति पताका किसके द्वारा लिखित रचनाएं हैं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? विद्यापति के द्वारा। कीर्ति पताका, कीर्तिलता किस भाषा में लिखी गई रचनाएं हैं, तो हिंदी ना कर देना, क्या आ जाएगा आपका? अवहट्ट भाषा में। दो क्वेश्चन क्लियर हुए ना। कीर्तिलता, कीर्ति पताका किसके द्वारा लिखी गई? विद्यापति के द्वारा। किस भाषा में है? अवहट्ट में है। अवहट्ट को भाषा की कैसी अवस्था माना गया है? तो अवहट्ट को उत्तमकालीन अवस्था माना गया है। बात क्लियर हुई? एक उससे क्वेश्चन बनाना सीखे ना, कितने बने? आगे चलें। देखो अपभ्रंश के भेद। अब अपभ्रंश के भेद ये आ जाते हैं आपके, शौरसेनी अपभ्रंश, हाँ, तो यहां पर ये आ जाते हैं हम लोग। देखो अपभ्रंश के भेद में सौरसेनी अपभ्रंश, तो सौरसेनी अपभ्रंश में आपका आ जाता है पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी और गुजराती। कौन कौन से आ जाते हैं? जो सौरसेनी अपभ्रंश है, ठीक। इसमें कौन कौन से आ जाते हैं? पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, गुजराती। इसके बाद देखो प्राचीन अपभ्रंश, महाराष्ट्रीय अपभ्रंश, मागधी, अर्धमागधी, ठीक। तो देखो अर्धमागधी में हमारा पूर्वी हिंदी, इसमें पूर्वी हिंदी आ जाती है, पूर्व की तरफ बोले जाने वाली हिंदी, जिसमें हमारी अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी ये आ जाती हैं। मागधी में आपकी बिहारी, देखो मगध प्रांत कहाँ है? बिहार में है ना, तो वहां की जो लैंग्वेज है वो क्या है? बिहारी लैंग्वेज, मतलब मैथिली, ये सब किसमें आ जाती हैं आपकी? मागधी में। जो मगध प्रांत में बोली जाने वाली भाषा है, मगध कहाँ था? बिहार प्रांत में ही तो था। तो मागधी अपभ्रंश में उसको रख दिया गया, जिसमें आपकी बिहारी लैंग्वेज, बांग्ला और उड़िया, ठीक। क्योंकि देखो पूर्व के स्टेट इधर इधर वही तो है, बिहार, और इधर आपका पश्चिम बंगाल भी लगा है और उड़िया भी है, उड़ीसा। तो ऐसे करके आपके जो है ये जितने स्टेट हैं इनमें बोले जाने वाली भाषा को क्या बोल दिया गया? मागधी अपभ्रंश में आ जाएगी। प्रश्न ऐसे आते हैं, देखो प्रश्न सीखो कैसे बनते हैं कि भैया जो हमारी बिहारी लैंग्वेज है या बांग्ला है वो किस अपभ्रंश का हिस्सा है, जो बंगाली लैंग्वेज है वो किस अपभ्रंश का हिस्सा है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? मागधी अपभ्रंश का हो जाएगा, ठीक। प्रश्न आ जाएगा कि पश्चिमी हिंदी को किस अपभ्रंश में रखा गया है, तो पश्चिमी हिंदी को किस अपभ्रंश में रखा गया है? सौरसेनी अपभ्रंश में रखा गया है, ठीक। ऐसे ही महाराष्ट्रीय अपभ्रंश में आपका आ जाता है मराठी, प्राचीन में आ जाती है सिंधी, ठीक। तो ये सब हो गए आपके। आगे चले, देखो खड़ी बोली हिंदी का विकास। खड़ी बोली हिंदी का विकास से अर्थ ये है कि जो खड़ी बोली हम आज कल प्रयुक्त करते हैं, जैसा किताबों में आप लिखा देखते हो, इसका फिर विकास कैसे हुआ, ठीक। तो खड़ी बोली जो हिंदी है उसका विकास देख लेते हैं। मुख्य रूप से निम्न युगों में हुआ। एक तो हमारा आ जाता है भारतेंदु पूर्व युग। देखो भारतेंदु की वजह से, भारतेंदु से इस वजह से इसको कैटेगराइज किया गया क्योंकि भारतेंदु जी को आधुनिक खड़ी बोली गद्य का क्या कहा जाता है? जनक कहा जाता है। इसीलिए तो कहा गया क्योंकि इन्होंने हिंदी खड़ी बोली पे सारा कुछ काम किया, हिंदी खड़ी बोली को आगे बढ़ाया। तो अब इन यहाँ जो हिंदी का विकास है तो जो भारतेंदु हैं उनके पहले पूर्व का इतिहास देख लेंगे कि भारतेंदु के पूर्व का युग कैसा रहा, फिर भारतेंदु युग रहा, ठीक, फिर आगे तमाम प्रकार के और युग आ जाएंगे। तो देखो भारतेंदु पूर्व युग, शुद्ध खड़ी बोली हिंदवी के पुराने नमूने अमीर खुसरो और बंदा नवाज़ गेसूदराज की रचनाओं में मिलते हैं। जो खड़ी बोली हिंदवी के जो पुराने नमूने हैं, वो कहाँ कहाँ मिलते हैं? तो नंबर एक तो अमीर खुसरो। भाई अमीर खुसरो ने तो हिंदवी और हिंदी का यूज़ किया ही था, वहाँ पर मिल जाते हैं। एक भाई साहब बंदा नवाज़ आ गए, इनकी रचनाओं में मिल जाते हैं, ठीक? हिंदी का वास्तविक आरंभ एक हज़ार ईस्वी से माना जाता है। कब से माना जाता है? जो हमने टाइम पीरियड बनाया था ना, पंद्रह सौ इधर से लेके यहाँ पाँच सौ, फिर पाँच सौ से एक एक सौ से फिर पाँच सौ, फिर पाँच सौ से फिर हज़ार, और उस हज़ार ईस्वी के बाद से फिर माना जाता है। किसका प्रयोग? हिंदी का, ठीक? देखो, एक हज़ार ईस्वी से माना जाता है, तब से आज तक के समय को तीन कालों में विभाजित किया जाता है। देख लो, तीन कालों में विभाजित कर दिया गया, आदिकाल, मध्यकाल और आधुनिक काल। आदिकाल को वीरगाथा काल भी कहा गया, वीजवपन काल भी कहा गया, ठीक? तो ये सारे इसके नाम हो गए। इतना याद रखो कि हज़ार से चौदह सौ ईस्वी तक आपका आदिकाल रहा, चौदह सौ से अठारह सौ मतलब चार चार सौ ईयर का क्या कर दो आप लोग, गैप कर दो। चौदह सौ, हज़ार से चौदह सौ ईस्वी तक कौन रहा? आदिकाल। उस बीच में जो भी रचनाएँ हुई, उस बीच में जो भी लोग प्रयुक्त करते थे भाषा, वो सब क्या कहलाई? आदिकाल की भाषा कहलाई। उसके बाद मध्यकाल की भाषा, जिसको हम बोलते हैं मध्यकाल, ठीक? तो मध्यकाल की भाषा कहलाई। अब बात हिंदी की ही हो रही है। इसके बाद 1800 ईस्वी के बाद जितनी भी लैंग्वेज जो भी रही, वो सब क्या हुई? आधुनिक हिंदी। तो वो आधुनिक काल कहलाया। तीन कालों में विभाजित कर दिया गया। टाइम पीरियड याद हो गया ना? चलो, नोट करना है क्या? ठीक, इसके बाद सिंपल सा ये समझो कि जो हमारा हिंदी है उसका आरंभ कहाँ से माना जाता है? देखो कब से माना जाता है बेटा? एक हज़ार ईस्वी से। लिखा है ना, हिंदी का वास्तविक आरंभ। वास्तव में अब उस पर काम हुए, वास्तव में उस पर रचनाएँ हुई, तो ये सारे काम कब से हुए? एक हज़ार ईस्वी से। ठीक, हिंदी का जो वास्तविक आरंभ है वो आपका माना जाता है एक हज़ार ईस्वी से। अब इसी को इसने तीन भागों में विभाजित कर दिया गया। एक तो आपका आदिकाल आ गया, ठीक, आदिकाल आ गया, मध्यकाल आ गया और आपका आधुनिक।
देखो, हज़ार से माना जाता है तो हज़ार ईस्वी से चौदह सौ, इधर चौदह सौ से अठारह सौ और इधर अठारह सौ से अद्यतन। अद्यतन का मतलब हो गया अब तक, आज तक, अभी तक जो भी रचनाएँ जो है वो सब हिंदी, आधुनिक हिंदी में आएँगी। यहाँ तक किसी को कोई कंफ्यूजन? अब देखो, हिंदी के विकास में सर्वप्रथम फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता का योगदान रहा। किसके विकास में? समझ रहे हो? कलकत्ता का योगदान रहा, ऐसा ना समझना कि कलकत्ता वालों ने कुछ किया नहीं, ठीक? हिंदी के विकास में सर्वप्रथम रोल किसका रहा? अगर रोल ना होता तो क्या इतिहास में ये चीजें दर्ज होती? हम लोग तो थे नहीं उस समय, किसी ना किसी ने तो उसमें अपनी सहभागिता निभाई होगी, है ना? तो अगर पूछा जाए कि हिंदी के विकास में सर्वप्रथम किसका योगदान रहा, तो फोर्ट विलियम कॉलेज का रहा। इसके आचार्य जो थे जॉन गिलक्रिस्ट ने भारतीय भाषाओं का अध्ययन किया। अब समझो, जो जॉन गिलक्रिस्ट थे, ठीक, उन्होंने क्या किया? भारतीय भाषाओं का अध्ययन किया। उनको क्या जरूरत पड़ी थी, लेकिन उन्होंने कहा कि लाओ यार इनको सुव्यवस्थित सारी चीजें देखी जाएं, पढ़ी जाएं, समझी जाएं। तो उन्होंने भारतीय भाषाओं का अध्ययन किया। ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रशासकों को हिंदी सिखाने के लिए उन्होंने एक व्याकरण और एक शब्दकोश की रचना करी। अब देखो, कोई व्यक्ति कोई काम करेगा तो उसमें उसका तो फायदा होगा ना। भाई जॉन गिलक्रिस्ट को क्या पड़ी थी कि वो अपना समय रात दिन खपाएं, हैं? अच्छा, कलकत्ता से उधर से व्यापार उन लोगों का होता था तो अपना आराम से वहीं उनकी राजधानी बनी हुई थी, वहीं रहते थे। तो उन्होंने वहां फोर्ट विलियम कॉलेज में अपना, उन्होंने हिंदी भाषा का अध्ययन इसलिए किया क्योंकि हम अपनी बात इन लोगों को कैसे रखेंगे। भाई तुमसे आके कोई चाइना में बोल जाए उन जनताओं आओ तो क्या समझ पाओगे बताओ? कुछ समझ में आया नहीं? हमने बहुत बड़ी बात बोल दी अभी, नहीं समझ पाओगे। तो ऐसे उन्होंने क्या किया कि उनको तो भाई अंग्रेजी आती थी, ब्रिटिशर्स को क्या था, इंग्लिश आती थी, तो उन्होंने भारतीय भाषाओं का अध्ययन इसीलिए किया जिससे वो हम लोगों के बीच में अपनी बातों को रख सकें, अपनी बातें, हमारी बातें वो जान सकें, ठीक। तो सबसे बड़ा रोल किसका रहा? जॉन गिलक्रिस्ट का। इन्होंने क्या किया, फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ पे है, सबसे पहले तो यही पूछ लेता है ज्यादा, फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ है? कलकत्ता में, ठीक।
हाँ, इसके बाद इसका, इसके जो यहाँ पर जॉन गिलक्रिस्ट रहे, इन्होंने भारतीय भाषाओं का अध्ययन किया। अब बेटा भारतीय भाषाओं में तो सभी आ जाएंगी ना, संस्कृत भी आ जाएगी, पाली भी आ जाएगी, मतलब जो जो उपलब्ध थी, प्राकृत भी आ जाएगी, अपभ्रंश भी आ जाएगी, आपकी प्राचीन हिंदी भी आ जाएगी, क्योंकि ये लोग तो यार 1600 में आए ईस्ट इंडिया कंपनी वाले, है ना। तो 1600 तक तो हमारा 1000 से 1400, 1400 से 1800 ये वाला साहित्य तो रहा ही होगा। तो इन तक का इन लोगों ने क्या किया, भारतीय भाषाओं का अध्ययन किया, ठीक। और ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रशासकों को हिंदी सिखाने के लिए, अब वहां के जो ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रशासक थे उनको हिंदी सिखाने के लिए इन्होंने एक व्याकरण ग्रंथ की रचना करी और एक इन्होंने क्या डिक्शनरी बनाई, शब्दकोश की रचना करी। किसने? जॉन गिलक्रिस्ट ने। कहाँ पे? फोर्ट विलियम कॉलेज। कहाँ पे है वो? कलकत्ता में। किसके लिए किया? प्रशासकों को सिखाने के लिए, ठीक। मोटिव समझ सकते होगे ना आपने, उस, उसने क्यों इसका अध्ययन किया। हम किसी देश में जाते हैं, जर्मनी आपको जाना है तो आप जर्मनी सीखोगे, सीखोगे ना जर्मन लैंग्वेज, ऐसे उन्होंने काम किया। गिलक्रिस्ट की देखरेख में अनेक पुस्तकों के अनुवाद और मौलिक रचनाएं भी प्रकाशित हुई। तो गिलक्रिस्ट की देखरेख में क्या हुआ, जितने भी अनेक पुस्तक थे उनका अनुवाद और मौलिक रचनाएं भी प्रकाशित हुई। इसी संदर्भ में मुंशी इंसान अल्लाह खां, नाम सुना होगा, बहुत फेमस नाम है, रानी केतकी की कहानी इन्होंने ही तो लिखा है, मुंशी इंसान अल्लाह खां, है ना। और लल्लू लाल ने क्या लिखा बताओ, नहीं तो अब पिटे तुम लोग, इतिहास वगैरह थोड़ा बहुत अगर पढ़े होगे तो याद होगा। बताओ बताओ भाई। मुंशी इंसान ला खाने बेटा लिखा रानी केतकी की कहानी। लल्लू लाल ने क्या लिखा? हाँ कोई बोला तो था। सदल मिश्र ने क्या लिखा? नासिकेतोपाख्यान, ठीक। और इसके बाद सदा सुखलाल ने क्या लिखा? सदा सुखलाल ने शायद सुख सागर लिखा था, ठीक, कंफर्म नहीं है लेकिन देख लेना, लेकिन कंफर्म लगभग है भी। सदा सदा सुखलाल ने अपने नाम से सुख सुख सागर, लल्लू लाल प्रेम सागर, ठीक। लल्लू लाल अगर किसी का नाम बोला जाए तो वो अपने आप को गिल्ट ना फील करे भाई साहब, लल्लू लाल बहुत बड़े कवि थे, ठीक। तो लल्लू लाल ने क्या किया, प्रेम सागर की रचना करी, ठीक।
अब इन लोगों का योगदान अविस्मरणीय है मतलब सबसे पहले आदिकाल के ये कवि माने जाते हैं, ठीक? यहाँ तक बात समझ में आई? इनकी रचनाएँ ज़रूर देख लेना। रानी के हाँ ये लिखा तो है, रानी केतकी की कहानी ठेठ बोलचाल की भाषा में लिखी, लल्लू लाल की चौदह रचनाएँ बताई जाती हैं, प्रेम सागर उनकी प्रसिद्ध कृति है। हाँ देखो, आ तो गया। प्रेम सागर उनकी क्या है? प्रसिद्ध कृति है। सदल मिश्र ने नासिकेतोपाख्यान, आध्यात्म रामायण और रामचरित्र की रचना करी। यहाँ पर बेटा कंफ्यूजन न रखना, रामचरित अलग है, रामचरित्र अलग है, ठीक? रामचरितम, रामचरित तो रामचरित मानस है, मानस ग्रंथ है तो रामचरित मानस है। रामचरित मानस किसने लिखा बताओ? हाँ, तुलसीदास ने लिखा। और रामायण किसने लिखी? रामायण कौन कही रहा है तुलसीदास ने लिखी? रामायण बताओ भाई किसने लिखी? हाँ, वाल्मीकि ने लिखी। बेटा इतना याद रखो, रामायण आपका संस्कृत भाषा का ग्रंथ है, और वो संस्कृत कौन सी? लौकिक संस्कृत। समझ रहे हो ना? अभी सबसे टॉप में जाओ, दिमाग को सबसे टॉप में रखो। संस्कृत दो पार्ट हुए, वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत। तो लौकिक संस्कृत में लिखी गई। इसके बाद पाली आई, प्राकृत आई, अपभ्रंश आई, अवहट्ट आई, फिर ये आपके अपभ्रंश में ये आपका अवधि जो भाषा आई, अवधि में लिखी गई रामचरितमानस। अब समझ सकते हो कितना बाद में लिखी गई है ना। तो देखो तीन चीजें हैं। रामचरित्र किसने लिखा बताओ? रामचरित्र किसने लिखा? सदल मिश्र ने, ठीक। रामचरित्र इन्होंने लिखा। तो देखो तीन किताबें मिल गई। किसी से क्वेश्चन कर सकते हो कि भैया रामचरितमानस किसने लिखा, तो रामचरित्र किसने लिखा, ठीक। अच्छा आगे चलते हैं। सदा सुखलाल ने अपने सहयोगियों की तुलना में कम लिखा है। अच्छा बात तो वही आ गई। सुख सागर इनकी प्रसिद्ध रचना है। देखो नीचे लिखा था, हम ध्यान नहीं दे पाए थे। सुखलाल जो सुखलाल हैं, सदा सुखलाल, इन्होंने क्या लिखा? सुख सागर। तो बेटा ये इनकी तो याद ही कर लो। याद करने का मतलब अब बुक तो आप लोगों को मिलेंगी नहीं पढ़ने को, है ना, और प्रेम सागर ही ना पढ़ते रहना, ठीक है, या अध्यात्म रामायण। अब उतना ये देख लो कि ये ये इनकी रचनाएं हैं। एक बार इसको रिवाइज कर लें, चलो देख लेते हैं हम लोग, पूछते हैं। अच्छा आप लोग बताना, बताओ इंसान ला खां ने क्या लिखा? देख के कोई नहीं बताएगा। हाँ मुंशी इंसान ला खां, और तेज बोलो, यहां तक आवाज आनी चाहिए। मुंशी इंसान ला खां ने क्या लिखा? ठीक, इसके बाद आपके लल्लू लाल आते हैं, प्रेम सागर लिखा इन्होंने, ठीक। इसके बाद सदल मिश्र।
रामचरित्र लिखा और अध्यात्म रामायण लिखी और इसके बाद नासिकेतोपाख्यान, ठीक, ये लिख दिया। इसके बाद आपके सबसे लास्ट में सदल मिश्र आते हैं। सदल मिश्र ने क्या लिखा? सुख सागर। याद है ना? घुमा फिरा के पूछें, नासिकेतोपाख्यान किसने लिखा? सुख सागर किसने लिखा? सदा सुखलाल ने लिखा। सुख सागर से याद रखो, सुख सागर सदा सुखलाल, लल्लू लाल। इन्होंने सुख का सागर लिख दिया और उन लल्लू लाल ने प्रेम का सागर लिख दिया। बात याद रहेगी ना? इतने रखे हैं आज, इतने रखो, ज्यादा ना पढ़ो नहीं तो फिर तुम लोग बोर हो जाओगे। ठीक, समझ में आया अच्छा कुछ कि नहीं आया? कि सब हवा हवा ही हो गया। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास में कल पढ़ेंगे। ठीक, ये कौन सी स्लाइड चल रही है, हम लोग यहाँ पर हैं, एक मिनट, हाँ ये हम लोगों का दसवीं स्लाइड है। ठीक, दसवीं स्लाइड के बाद हम लोग बेटा कल से पढ़ेंगे, ए, कल पढ़ेंगे इसके स्लाइड के आगे। ठीक, तो ठीक है, अब देखो आपकी हिंदी की क्लास आज ओवर हुई। ठीक है, और मिलते हैं हम लोग कल नेक्स्ट क्लास में। बाकी हिंदी का आप लोग ये करना, देखो ये कुछ डिटेल में इसलिए पढ़ा रहे हैं क्योंकि थोड़ा आर aro और ए aro को लेके हम चल रहे हैं। ठीक है, बाकी आप लोगों को लास्ट में एक बार फिर बता दें कि अपने यहाँ पे जो AD SMART CLASSES परिवार है उसकी तरफ से आप लोगों को SSC GD की जो वैकेंसी आई हुई है उसके लिए भैया इन्होंने क्या किया हुआ है, अपना जो है ऐप है कोचिंग का, और इसमें आप ज्वाइन कर सकते हो। ठीक, कोचिंग ज्वाइन कर सकते हो, अपना ऐप परचेज कर सकते हो। और ज़्यादा जैसे होता क्या है कि अगर हम ऐप से जुड़ जाते हैं तो जो भी अपडेट्स होती हैं वो कोचिंग के थ्रू मिलती रहती हैं, है ना। और दूसरी चीज़, अभी फ़िलहाल के लिए ऑनलाइन कोर्स के लिए इन्होंने फ़ीस रखी हुई है फाइव नाइन्टी नाइन। आप लोग जुड़ सकते हैं, क्वेरी कर सकते हैं। और लेटेस्ट में जितने भी आपको इसमें क्या होगा, ऐप के थ्रू अगर आप पढ़ेंगे तो चीज़ें आपको मिलेंगी, सीरियल वाइज मिल जाएंगी आपको। जो जो सब्जेक्ट आपके हैं, हिंदी, मैथ, वो सब आपको सीरियल वाइज मिलता जाएगा। ये देखिए, टेलीग्राम को अपना फॉलो कर लीजिए, यूट्यूब पे, इंस्टा को, आपको हर जगह से जानकारी मिल सकती है। केवल आप जुड़िए और अपना समय दीजिए। चलो मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में।